सभी चोरों का सरनेम मोदी क्यों होता है? राहुल गांधी के इस बयान से जुड़े मानहानि केस में उन्हें दो साल की सजा सुनाई है। सजा के 26 घंटे बाद उनकी संसद की सदस्यता खत्म हो गई। इसके बाद शनिवार को राहुल प्रियंका के साथ कांग्रेस ऑफिस पहुंचे और मीडिया से बातचीत की। उन्होंने कहा कि गांधी हूं, सावरकर नहीं जो डर जाऊंगा। मोदी और अडानी पर मैं सवाल पूछता ही रहूंगा। हिंदुस्तान का लोकतंत्र खतरे में है। राहुल ने इसी लाइन के साथ अपनी बात शुरू की। इसके बाद उन्होंने सवाल किया कि अडानी और मोदी का रिश्ता क्या है। उन्होंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में लोकतंत्र पर कही अपनी बात और सभी चोरों का सरनेम मोदी क्यों होता है वाले बयान पर सफाई भी दी। राहुल ने pressconerence में 16 बार मोदी जी, 9 बार प्रधानमंत्री और 38 बार अडानी का नाम लिया। साथ ही कहा कि भारत जोड़ो यात्रा में साढ़े चार महीने जनता के बीच रहा, ये मेरा काम है और करता जाऊंगा। आज के हिंदुस्तान में जो पहले राजनीतिक पार्टियों को सपोर्ट मिलती थी, मीडिया और बाकी संस्थानों से मिलती थी, अब नहीं मिलती है। तो विपक्षी पार्टियों के पास एक ही रास्ता है, जनता के बीच में जाने का। राहुल ने कहा कि आप मेरे भारत जोड़ो यात्रा में मेरी कोई भी स्पीच देख लीजिए, मैंने हमेशा कहा है कि सब समाज एक है, सबको एक साथ चलना चाहिए, भाईचारा होना चाहिए, नफरत हिंसा नहीं होना चाहिए। ये ओबीसी का मामला नहीं है, ये नरेंद्र मोदी जी और अडानी जी के रिश्ते का मामला है। बीस हजार करोड़ रुपए जो अडानी जी को पता नहीं कहाँ से मिले, उसके बारे में मैं सवाल पूछ रहा हूँ, उसका जवाब चाहिए। भाजपा ध्यान को भटकाने की कोशिश करती है, कभी ओबीसी की बात करेगी, कभी विदेश में दिए बयान की बात करेगी। राहुल ने कहा कि राजनीति उनके लिए फैशन नहीं है, मगर उनके खून में है। यही मेरी तपस्या है, जीवन की तपस्या है, इसे मैं करता जाऊंगा, चाहे मुझे डिस्क्वालीफाई करे, मारे पीटे, चाहे जेल में डाले, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। इस देश ने मुझे सब कुछ दिया है। जुड़े रहे IDTV indradhanush के साथ। धन्यवाद।